साही राम, कैसे हैं आप सब? एक बार फिर आप सब का स्वागत है हमारे यानि की मेरे और आपके इस यूट्यूब चानल जिसका नाम है जिन्दगी ए गुदगुदाहत सो आज मैं फिर आपके सामने कर्मा का सेवन्थ लौ और आज के दिन की आज का जो दिन है जिसे हम फादर्स डे के नाम से सेलिब्रेट करते हैं वैसे हम भारतियों का सेलिब्रेशन का जो एक जरिया नहीं है या हमारे अपने भारतिये कैलेंडर का हिस्सा नहीं है बट मेरे हिसाब से और मैं मानती हूँ कि भारतिय संस्कृती में माशब्द की व्याख्या, माशब्द का जो expression है, माशब्द की जो वजन है या माशब्द के जो emotions हैं, वो कवियों ने, रचनाकारों ने बहुत सारे शब्दों में, बहुत सारे poems में, बहुत सारी writings में उसको ल मा, तो इतना सारा आपको material दिखता है कि आपको लगता है कि बतलब N number of feelings are there, but same ऐसा ही मेरा ऐसा मानना है कि अगर आप पिता शब्द या पापा शब्द या डाड या कुछ भी अगर आप टाइप करते हैं, so even Google भी जो है आपको, as compared to mother, उतना जो है आपको variety या content या expressions या written material नहीं दे पाता है, so मैं आज इसी तरी फादर्स पे या अपने घर का मुखिया जिसे हम कहते हैं, उनके उपर कुछ दो चार लाइने पढ़ना भी चाहूंगी और अपना जो मेरा life का experience मेरे फादर के साथ रहा है, वो भी मैं आपको शेर करना चाहूंगी, मेरे फादर ने मुझे हमेशा से घर का बेटा ही माना और उसी तरीके से मेरे साथ behave किया, so शायर इसी वज़े से जो मेरा level of confidence है, या जो मैं आज जो भी हूँ अपनी life में, या अगर मैं किसी भी परस्तिती का सामना बड़ी मजबूती और confidence के साथ कर सकती हूं, तो उसका ज थे, तो हम लोग को हर बार एक जगा से दूसरी जगा ट्रांसफर होता ही रहता था, so मुझे याद है, I was in class 6, जब मेरे पापा ने हमें, मुझे मेरी भाई वहनों की TC और कुछ पैसों के साथ, स्कूल भेज दिया था, कि मेरे को time नहीं है, so you are grown up, now you can get yourself admitted and your brother sisters also, so वो दिन म तो कदम मेरे पापा ने मुझे या पहला जो feel of confidence अगर मुझे में नहीं दिखाया होता, तो शायद मैं आज अतनी confident या उतनी study अपनी life में नहीं होती, उन्होंने मुझे हमेशा, जैसे मैंने अभी कहा कि घर का बेटा ही माना, घर का बड़ा बेटा ही माना, और आज भी मैं उसी तरीके से घर में बहेव करते हूं और मैं इस चीज के लिए यूनो बहुत शुक्र गुजार हमेशा से अपने पापा की रहूंगी, कि उन्होंने मुझे में वो confidence का बीज था वो बहुत early age में ही बो दिया था, उस समय जिस समय कि मैं बात कर रही हूं, उस समय लड़कि मेरे फादर ने वो सब चीजों को तोड़ते हुए, पीछे पचाड़ते हुए मुझे मेरी लाइफ में आगे बढ़ने दिया और जो मैंने चाहा वो मुझे करने दिया, I still remember कि मैं जिस भी चीज में हाथ रखती थी नो मुझे मिल जाता था, I remember my father looking at his wallet and you know counting the money because I was asking for a bicycle when I was in class 7th, और उस समें वो हीरो की जो लेडी, I don't remember the name of the bicycle, जो लडकियों के लिए आती थी, that used to cost 700 something, so मैंने रात को जासे ऐसे ही का कि मेरे सब दोस जो है वो साइकल में स्कूल जाते है, so मुझे भी साइकल चाहिए, and you know to my surprise, early morning, जब मैं अगले दिन सुबह उठी, तो वो साइकल म मुझे मिली, so you know, वो चुटोटी चीजे जो है, हमें अपनी life में, अपने बच्चों के साथ किस तरीके का behave करना है, ये भी बताता है, ये भी सिखाता है, पिता घर का वो सक्ष है, या पिता घर की वो identity है, या वो व्यक्ति है, जो अपने प्यार को, अपने expressions को, अपने feelings को as compared to ma, express नहीं कर पाता है, और उसी वज़ा से maximum time misunderstood होते हैं, कि हम हमेशा ये कहते हैं, पाप को तो समझ में आना ही नहीं है, पाप को तो कुछ पता चलता ही नहीं है, पाप से क्या बात करनी है, but आप सब चीजे, you know, agree करेंगे मेरे साथ अभी, कि life के जब बड़े decisions होते हैं, वो decision फिर job से हो, शादी से हो, transfer से हो, या investment से हो, so we seek advice of our fathers, isn't it? जो भी अभी ये channel देख रहा है, मैं उन सब को एक बार मेरे channel और मेरे परिवार की तरफ से, happy father's day कहती हूँ, और आप अपने परिवार में इसी तरह फलते फूलते रहिए, अपने बड़ों का सम्मान करिए, अपने पिता का सम्मान करिए, और जिन बचों ने या जिन families ने अभी इस COVID की हमारी के दौरान अपने पिता को खोया है, उन सब के साथ मेरी बहुत-बहुत सहानबूती है, और मैं अब यही कहती हूँ, कि जो गुजर चुका है, हम उसको बदल नहीं सकते हैं, लेकिन जो पास्ट में है, उसको देख कर हम अपना present और अपना future बिल्कुल बिल्कुल जो है, हम अच्छा बना सकते हैं, मैं उन सब बच्चों से यही request करूँगी, और मेरा suggestion भी यही है, कि आपके पिता जो चाहते थे, आप वो अब करके दिखाईए, क्योंकि यूनो, मेरा ऐसा मानना है कि लोग कहीं नहीं जाते हैं, लोग इहीं आपके आसपास ही आप करके देखिए, मैंने बहुतों को बोला है, मैंने भी ऐसे एक, you know, experience किया है कि, talk to them, you sit in a quiet place, आप एक शान्त जगह पे बैठिए, और उनसे connect करिए, आपको कोई problem है ना, तो आपनी आखे बन करके उनसे बात करिए, और उनसे कहिए, उनसे पूछिए कि देखिए, आपको reply मिला, मैं यह नहीं कहा जो कि they will, you know, कुछ ऐसा paranormal activity हो जाएगी, या कुछ ऐसा, the God will or your parents will give you a certain way, कुछ ऐसा आपको hint देंगे कि आपको वो काम करने में और वो जो काम आप करेंगे, जो आपकी gut feeling होती है, वो gut feeling आपको ज़रूर और ज़रूर आपके parents, आपके father नहीं हैं, तो आप उनसे बात करिए, आखे बंद करके एकांद में, अपने मंदिर में, आप जिस भी चीज को मानते हैं, जिस भी चीज में आस्था रखते हैं, उनके साथ बैठके, उनको connect करिए, और जिनके father है, भगवान उनको बहुत लंबी उम्र दे, वो अपने पिता के साथ बैठें, अपने पिता के साथ बाते करें, एक्सप्रेस करें, अगर वो एक्सप्रेस नहीं कर पाते, तो आप करिये न, मैंने तो हमेशा से कहा है, कि अगर कोई आपकी तरफ नहीं चल के आता, तो आप चल के आईए, आप चलिए, दो कदम, चार कदम आप कि मैं चाहा रही थी लिखना मैं देखना चाहा रही थी लेकिन मुझे उतना कुछ मिला नहीं लेकिन जो भी मिला वो मैं आज आपके सामने पढ़ रही हूँ और उसका एक एक जो शब्द है न वो दिल को बहुत छूता है पिता परमात्मा की जगत के प्रती आ सकती है पिता ग्रहस आश्रम में उच्छ स्थिती की भक्ती है पिता अपनी इच्छाओं का हनन और परिवार की पूर्ती है पिता रक्त्त में दिये हुए संसकारों की मूर्ती है पिता एक जीवन को जीवन का दान है, पिता दुनिया देखने का एहसान है पिता सुरक्षा है, सिर पर हाथ है, पिता नहीं तो बचपन अनात है तो पिता से बड़ा तुम अपना नाम करो, पिता का अपमान नहीं उन पर अभिमान करो क्योंकि माबाप की कमी कोई पाट नहीं सकता और इश्वर भी इनके आशिशों को काट नहीं सकता विश्व में कभी भी देवता का स्थान तूजा है माबाप की सेवा से ही सबसे बड़ी पूजा है विश्व में किसी भी तीर्थ की यात्राएं व्यर्थ हैं यदि बेटे के होते माबाप असमर्थ है वो खुश नसीव है माबाप जिनके साथ हैं क्योंकि माबाप की आशिशों में हजारों हाथ है देखिए भी पोयम जो है ना ये मतलब कितना इसमें भाव है कितना इसमें गहराई है कि पिता जो है वो अपनी इच्छाव का हनन और परिवार की पूर्ती है आप एक बार बाप को कहके तो देखी, आप अपने पिता को कहके तो देखी, आपको ये चीज़ चाहिए, वो दिन रात एक करके आपको वो चीज़ ला कर देते हैं, देते हैं ना बहुत सारे बच्चे मुझसे अभी अग्री करेंगे कि वो एक बार अपने पापा को कहते हैं अपने पिता का आदर करिए, आज जो है वो Father's Day है, ऐसे तो हर रोज अपने माबाप का हमें आदर करना चाहिए, लेकिन आज के दिन कुछ special उनके लिए करिए, कुछ special उनके लिए कुछ अच्छा सा बना सकते हैं, कुछ अच्छी दोचार लाइने लिख सकते हैं, उनके साथ कुछ अच्छी सी मूवी देख सकते हैं, और जैसे कि हम अभी थोड़ा सा लॉगडाउन खुल गया है, तो आप अपने प्रिकॉशन के साथ उनके साथ कहीं बहार आ जा भी सकते हैं, तो फीलिंग को एक्स्प्रेश करने के लिए ना किसी बड़े प्लाटफॉर्म या किसी बहुत होहला या शोशेबादी की जरूरत नहीं होती है, आप अपने पिता के पास बैठके सिरफ यह कहें ना कि थैंक यू पापा फॉर अबरेटिंग और लाव यू, उस व्यक्ति की काम करने की जो शमता है ना वो चार गुना हो जाएगी, करके तो देखिए, और रही ब चाहिए, फोकस यारी कि आप एक साथ कई सारी चीजे लेकर नहीं चल सकते, अगर आप अपनी लाइफ में कुछ एम रखते हैं, तो उसका फोकस जो है निरंतर बनाए रखिए, जैसे पिता है, उसका फोकस क्या है, कि आपको लाइफ में सबल बनाना, आपको कॉन्फिदें बनाना, आपको इस तरीके से लाइफ में प्लेस करना कि उनके जाने के बाद आपको या आपके आने वाले बच्चों को कभी कोई परिशानी ना हो, है ना, और उसके लिए हर पिता, अमीर, गरीब, अपनी शक्ती, अपने सामर्थ से दो गुना, चार गुना अपके साथ आ और अपनों का जो अभीमान होता है ना, जो अपनों की जो गर्दन या जो शरीर का धांचा है वो फुल ओफ कॉन्फिडेंस से भर जाता है, वो ही हम अपने साथ लेके जाते हैं, वो ही लोग हमें उसके हमारे जाने के बाद याद रखते हैं, लौ फोकस भी यही कहता है, जैसे कि अगर आप फोकस कर रहे हैं कि आपने स्पिरुचालिटी की तरफ जाना है, या धर्मिक वेचार रखने है, या अपनी लाइफ को रिलीजियस या स्पिरुचुल बनाना है, तो उसी टाइम पर उसी समय पर आप जेलिसी की भावना, इर्शा की भावना नहीं रख स बोड की एक्जाम की त्यारी कर रहे हैं, या किसी कॉंपटिटिव एक्जाम की त्यारी कर रहे हैं, या लाइफ में कहीं सेटल होने की त्यारी कर रहे हैं, तो आपका जो फोकस है, आपकी जो जो दृष्टी कोन है, जो आपका पात है वो उसके टुवर्द्स बिल्कुल स् जो पीछे जो आपकी life है उसको ध्यान में रखते हुए उससे सीखते हुए अपने present और अपने future को सबल बनाना उसको अच्छा प्रूव करना या अपनी गलतियों से सीखना focus ही है focus रखना अपने पर focus रखना कि मैं क्या हूँ मैं कैसे कर रहा हूँ मेरी किस गलति से या मेरी किस अच्छी आदत से मेरा कितना अच्छा होता है या मेरे आसपास के लोगों को कितना अच्छा और कितना बुरा होता है अगर हम ये focus अपने पास रखेंगे सो हम अपनी लाइफ में 150-200 परसन जरूर और जरूर शक्त हम सकसीड होगे सो मैं चलते चलते फिर यही कह रही हूँ कि आप अपने पिता का फोकस देखिए और उसी फोकस को फॉलो करकर अगर आप अपनी लाइफ बनाना चाहेंगे सो वो जरूर बनेगी हर पिताच अपने बच्चों को अपने से दो गुना चार गुना पांच गुना दस गुना ऊची सीडियों पर देखना चाहता है हना सो उसके लिए वो सिर्फ आप जी तोड मैनत करता है मानिए आप एक मजदूर को काम करते वे देखिए और एक ओफिस में अगर इवन इफ यूर पैरेंट इफ यूर फादर इससीओ और और सांबड़ी तो देखिए वो किस तरीके से अपने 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 फील्ड में अपने अपने वर्क के हिसाब से काम करते हैं दिन रात काम करते हैं उनके काम को सम्मान दीजिए उनका सम्मान करिए उनको प्रेम करिए और उनके साथ अपनी भावनाओं को व्यक्त करिए और उन्हें थैंक यू और लव यू बोलना ना भूले और आज कर दिन उनके साथ बहुत खुशी के साथ मनाएं हर किसी को appreciation, special feel करना और करवाना बहुत अच्छा लगता है कोई आपको जब special feel कराता है ना तो बहुत अच्छा लगता है तो वो आप आज अपने father के साथ, अपने parents के साथ जरूर करिए और enjoy करिए अपना दिन और चलते चलते फिर वही बात मैं आपसे कह रही हूँ, खुश रहिए, मस्त रहिए, जैसे जी में आता है वैसे जीए और सुर्फ एक बात का ध्यान रखें कि आपके कारण किसी का दिल न दुखे साइराम